भाई और बेनों, आप सब लोग रामानुजाचारीजी के जीवन के विभिन्न आयामों से परिचित है। वो समाज को सही दिशा देने के लिए अध्यात्प के संदेशों का भी प्रयोग करते थे और व्यावारिक जीवन का भी जाती के नाम पर जिनके साथ बेदवा होता था, रामानुजाचारीजी ने उन्हें नाम दिया थिरुकल्थार, यानि लक्ष्मी जी के कुल में जन्मन लेने वाला स्रीकुल या देविय जन्म वो स्नान करके आते समाएं, अपने शिच्य दनुर्दास के कंदे पर हाथ रख कराते थे, ऐसा करके रामानुजाचारीजी छुवा छुथ की बुराई को मिटाने का संकेत देते थे, यही वज़े थी कि बाबा साब आम्बेड कर, बाबा साब आम्बेड कर जैसे समान ताके आदुनिक नायक भी रामानुजाचारीजी की भरपूर प्रसोंसा करते थे, और समाज को भी कहते थे, कि अगर सीखना है तो रामानुजाचारीजी की सिख्षा से सिखो, और इसलिए आज रामानुजाचारीजी की विशाल मूर्ती, स्टेची आफ इक्वैलिटी इसके रूप में समान ताका संदेश दे रही है, इसी संदेश को लेकर आज देश, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, और सबका प्रयास के मंत्र के साथ, अपने नए बविश्य की नीव रख रहा है, विकास हो, सबका हो, मिना बेदभाव हो, सामाजिक न्याए, सबको मिले, मिना बेदभाव मिले, जिने सदियों तक प्रताडित किया गया, वो पूरी गरिमा के साथ, विकास के भागिदार बने, इसके लिए, आज का बदलता हुआ भारत, एक जुट प्रयास कर रहा है, आज सरकार जो योजना जें चला रही है, उनका बहुत बड़ा लाब हमारे दलीत पिछडे भाई बेहनों को हो रहा है, चाहे पक के घर देना हो, या फिर उज्वला का मुप्त कनेक्शन, गैस कनेक्शन, चाहे पांच लाख रुपिये तक मुप्त इलाज की सुविदा हो, या फिर बिजली का मुप्त कनेक्शन चाहे जनधन बैंक खाते खोलना हो या फिर स्वच्छ भारत अभ्यान के तहर करोडों सोचालों का अंदिर्मान करना हो ऐसी योजनाओं ने बलीत, पिछडे, गरीब, शोसीत, बंचीत सभी का भला किया है बिना भेदभाव सबको ससक्त किया है